जय हिंद दोस्तों। तो हम लोग देख रहे हैं polityquestion जो कि ये MCQ बेस्ड है और ये सभी क्वेश्चन जो है ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो में कि क्या-क्या क्वेश्चन हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित नीति निर्देशक सिद्धांतों में कौन सा सिद्धांत समाजवादी विचारधारा का प्रतीक है। ऑप्शन है सभी को जीवन निर्वाह के उपयुक्त साधन प्रदान करना। ऑप्शन बी कह रहा है संपदा तथा उत्पादन के साधनों का कुछ हाथों में एकत्रीकरण रोकना तथा उनका न्यायसंगत बंटवारा सुनिश्चित करना। ऑप्शन सी कह रहा है सभी के लिए एक अच्छा जीवन स्तर उपलब्ध कराना तथा काम करने वाले व्यक्तियों को अवकाश प्रदान करना। ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन पूछ रहा है ये इनमें से जो है कौन सा जो है ये समाजवादी विचारधारा के यानी प्रतीक है। तो ऑप्शन ए भी है, ऑप्शन बी भी है और ऑप्शन सी भी, यानी ये तीनों जो है ये समाजवादी विचारधारा के अंतर्गत आती है। तो इसका मतलब कि ऑप्शन नंबर डी है हमारा सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन, राज्य को नीति निर्देशक सिद्धांतों को लागू करना सरकार के पास उपलब्ध साधनों पर निर्भर करता है, या सरकार की इच्छा शक्ति पर निर्भर करता है, या न्यायपालिका पर निर्भर करता है, या फिर उपरोक्त सभी पर। तो हमारा जो राज्य का नीति निर्देशक सिद्धांत जो है ये लागू कर, करना यानी क्या होता, कब लागू हो, हो, हो सकता है, ये ये क्वेश्चन पूछ रहा है। तो दोस्तों देखिए, सरकार के पास उपलब्ध साधनों पर ये निर्भर करता है। अगर मान लीजिए सरकार के पास साधन जो बहुत ज़्यादा रहती है तो वो ज़्यादा नीति बनाती है, ज़्यादा पैसे खर्च करती है। तो ऑप्शन नंबर जो ए है हो जाएगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत क्या है कि ऑप्शन संविधान की सर्वोच्च स्थापित करना चाहते हैं, या तानाशाही व्यवस्था पर अंकुश लगाना चाहते हैं, या न्यायपालिका को सुदृढ़ करना चाहते हैं, या संविधान को सामाजिक परिवर्तन का उपकरण बनाना चाहते हैं। यानी हमारा जो राज्य का नीति निर्देशक सिद्धांत जो है ये क्या करना चाहती है, ये करना चाहते हैं कि संविधान को सामाजिक परिवर्तन का उपकरण बनाना चाहते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी है इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं। संविधान का अनुच्छेद 40 में कहा गया कि राज्य एक्स के संगठन और स्वायत्त राज्य की इकाइयों के रूप में स्थापित करने का प्रयत्न करेगा। उपयुक्त अनुच्छेद में एक्स से अभिप्राय है, यानी सीधा सीधी बात बोला है कि अनुच्छेद 40 जो है वो किससे संबंधित है, ग्राम पंचायत से संबंधित है, जिला परिषद से, या अंतर्राज्यीय परिषद से, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो अनुच्छेद 40 जो है वो ग्राम पंचायत से संबंधित है। किससे? ग्राम पंचायत से संबंधित। ऑप्शन नंबर जो ए हो जाएगा इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे क्वेश्चन देखा जाए।
उत्प्रेषण लेख एक अदालत द्वारा। ऑप्शन देखिए, निम्न अदालत को किसी विशेष मामले में आगे की कार्रवाई रोकने के लिए कहा जाता है। ऑप्शन बी कह रहा है निम्न अदालत को किसी मामले में से संबंधित सभी रिकॉर्ड उसे उच्च न्यायालय के पुनर्निरीक्षण के लिए भेजा जाता है। ऑप्शन सी कह रहा है किसी अधिकारी को दिया जाता, दिया गया आदेश है कि वह सिद्ध करे कि उस पद पर बने रहने का अधिकार है। एक सार्वजनिक अधिकारी को 24 घंटे के भीतर इस, उसके द्वारा बंदी बनाए गए व्यक्ति को न्यायालय के समक्ष सम्मुख प्रस्तुत करे। तो हमारा जो उत्प्रेक्षण लेख जो है ये क्या कहता है? ये कहता है कि निम्न अदालत को किसी मामले में, किसी मामले से संबंधित सभी रिकॉर्ड जो है वो उसे उच्च अदालत के पुनर्निरीक्षण के लिए भेजा जाता है। तो ऑप्शन नंबर जो बी हो जाएगा इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन। आगे क्या है कि अधिकार प्रेक्षा लेख एक उच्च न्यायालय द्वारा जारी आदेश है। तो अधिकार प्रेक्षा लेख क्या कहता है? देखिए ऑप्शन है कि जिसके द्वारा यह किसी भी व्यक्ति को पूछ सकता है कि किस प्रकार उसने कानून के विरुद्ध पद अधिकार प्राप्त किया है। ऑप्शन बी कह रहा है जिसके माध्यम से यह किसी अधिकारी को उसके द्वारा बनाए गए बंदी को 24 घंटे के भीतर निकटतम अदालत के समक्ष प्रस्तुत करने के लिए कह सकता है। ऑप्शन सी है कि यह निम्न अदालत को दिया गया आदेश है कि यह किसी विशेष मामलों पर तुरंत कार्यवाही रोक दे। ऑप्शन डी है कि जब निम्न अदालत को दिया गया आदेश है जिसमें उस मामले को उच्च न्यायालय के सम्मुख सुनवाई के लिए भेजने के लिए कहा जाता है। हमारा जो है यह अधिकार प्रेक्षालय क्या कहता है, इन सभी जो है ये इसका चर्चा जो है आर्टिकल बत्तीस में किया गया है। आर्टिकल बत्तीस के द्वारा जो है ये पांच प्रकार के रिट निकाला जाता है। तो उसी में से ये पूछ रहा है अधिकार प्रेक्षा लेख रिट के बारे में पूछ रहा है। तो अधिकार प्रेक्षा लेख कहता है कि जिसके द्वारा यह किसी भी व्यक्ति को पूछ सकता है कि किस प्रकार उसने न्यायालय के विरुद्ध पद अधिकार प्राप्त किया हुआ है। तो ऑप्शन नंबर जो ए हो जाएगा इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन। यहाँ पूछ रहा है बंदी प्रत्यक्षीकरण लेख के बारे में पूछ रहा है, क्या है? देखिए ऑप्शन है एक उच्च न्यायालय द्वारा निम्न अदालत को जारी किया जाता है कि किया जाता है और उसे आदेश दिया जाता है कि मामले के संपूर्ण रिकॉर्ड सहित उच्च न्यायालय के पुनर्निरीक्षण हेतु प्रस्तुत करे। ऑप्शन बी कह रहा है यह उच्च न्यायालय द्वारा दिया गया आदेश है जिसके माध्यम से बंदी बनाए गए किसी व्यक्ति को उसके समक्ष प्रस्तुत करने के लिए कहा जाता है। ऑप्शन सी है कि एक उच्च अदालत द्वारा निम्न अदालत को दिया गया आदेश है जिसके माध्यम से उसे क्या कहा जाता है, उसे अपना कर्तव्य पालने के लिए पालन करने के लिए कहा जाता है। ऑप्शन डी कह रहा है कि इसके द्वारा किसी अधिकार को आदेश दिया जाता है कि उसके सम्मुख चल रहे मामले पर कार्यवाही तुरंत रोक दी जाए।
तो बंदी प्रत्यक्ष लेख किससे संबंधित है? तो ये जो है ये उच्च न्यायालय द्वारा दिया गया आदेश है जिसके माध्यम से बंदी बनाए गए किसी व्यक्ति को उसके समक्ष प्रस्तुत करने के लिए कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर जो बी हो जाएगा इसका सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखते हैं, भारतीय संविधान के अंतर्गत प्रदान की गई भाषण की स्वतंत्रता पर अनेक उचित प्रतिबंध लगाए गए हैं। यथा ऑप्शन है कि देश की प्रभुसत्ता और अखंडता हेतु, प्रधानमंत्री पद की गरिमा को बनाए रखने के लिए, या मंत्रिपरिषद की गरिमा को बनाए रखने के लिए, या फिर उपयुक्त सभी कारणों के आधार पर। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा देश की प्रभुसत्ता और, और अखंडता हेतु। देश की प्रभुसत्ता और अखंडता हेतु जो है वो कुछ समय के लिए भाषण पर यानी स्वतंत्रता पर अनेक उचित प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन। उन्नीस सौ छियानवे में सर्वोच्च न्यायालय और असैनिक उपाधियाँ दिए जाने वाले दिया जाने को वैध करार दिया, परंतु साथ ही यह सिफारिश भी की कि प्रत्येक वर्ष सभी श्रेणियों में दी जाने वाली उपाधियों की सीमा अधिक से अधिक कितनी होनी चाहिए। ऑप्शन है कि पचहत्तर होनी चाहिए, या साठ होनी चाहिए, या पचास होनी चाहिए, या फिर चालीस होनी चाहिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा यानी पचास होनी चाहिए। क्या हो जाएगा? पचास होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर जो सी हो जाएगा इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन। राष्ट्रीय गान के अनिवार्य रूप से गाए जाने के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करिए। देखिए क्या कह रहा ऑप्शन कि भाषण देने तथा विचार व्यक्त करने की स्वतंत्रता का उल्लंघन होगा, या फिर यह अंतःकरण धर्म के मानने तथा उसका प्रसार करने की स्वतंत्रता का उल्लंघन होगा, या फिर कानून में कोई ऐसा प्रावधान नहीं है जो किसी व्यक्ति को राष्ट्रगान गाने के लिए बाध्य कर सके, या फिर उपयुक्त सभी। क्वेश्चन पूछा राष्ट्रीय गान के अनिवार्य रूप से गाए जाने के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करें। तो इसका जो उत्तर हो जाएगा ये उपयुक्त सभी हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन। भारत के मौलिक अधिकारों के निम्नलिखित विशिष्ट लक्षणों में से कौन सा असत्य है? असत्य पूछ रहा है यहाँ क्वेश्चन में। देखिए ऑप्शन देखिए, साधारण कानून द्वारा प्रदान किए गए अधिकारों की तुलना में भारतीय संविधान द्वारा प्रदान किए गए मौलिक अधिकार अति पवित्र है, या फिर मौलिक अधिकारों पर युक्ति युक्त प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं, या फिर मौलिक अधिकार न्यायसंगत है तथा उन्हें सर्वोच्च न्यायालय के माध्यम से लागू कराया जा सकता है, या इनमें से कोई नहीं।
तो इसका उत्तर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। क्या हो जाएगा? इनमें से कोई नहीं हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन है आगे कि संविधान द्वारा प्रदान किए गए मौलिक अधिकारों में से कौन सा मौलिक अधिकार गैर नागरिकों को उपलब्ध है? ऑप्शन है कि संवैधानिक संरक्षण की स्वतंत्रता या संपत्ति अर्जित करने तथा कोई भी व्यापार, आजीविका तथा कारोबार करने की स्वतंत्रता, या फिर देश के किसी भी भाग में घूमने तथा रहने बसने की स्वतंत्रता, या फिर भाषण देने, एकत्र होने तथा समुदाय बनाने की स्वतंत्रता। तो इनमें से कौन सा जो है वो गैर नागरिकों को उपलब्ध है? तो इसमें से जो है सही संवैधानिक संरक्षण का स्वतंत्रता जो है, संवैधानिक संरक्षण की स्वतंत्रता जो है वो गैर नागरिकों को उपलब्ध होता है। तो ऑप्शन नंबर जो ए हो जाएगा इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन। यह निर्णय लेने का, यह निर्णय करने का अधिकार किसे है कि नागरिकों के मौलिक अधिकार पर लगाए गए प्रतिबंध उचित है अथवा नहीं? संसद को, राष्ट्रपति को, न्यायालय को, या इनमें से किसी को भी नहीं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा न्यायालय को जो है वो मौलिक अधिकार पर लगाया गया प्रतिबंध ये उचित है या नहीं, ये न्यायालय द्वारा देखा जाता है। आगे क्वेश्चन है, नागरिकों के मौलिक अधिकारों पर न्यायसंगत प्रतिबंध लगाने का अधिकार किसे प्राप्त है? राष्ट्रपति को, संसद को, सर्वोच्च न्यायालय को, या इनमें से कोई नहीं। नागरिकों, नागरिकों को मौलिक अधिकारों पर न्यायसंगत प्रतिबंध लगाने का अधिकार किसे प्राप्त है, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा संसद को। किसको हो जाएगा? संसद को, यानी ऑप्शन नंबर जो बी हो जाएगा इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन। निवारक निरोध अधिनियम किस अधिकार पर प्रतिबंध लगा, प्रतिबंध लगाता है? समानता के अधिकार पर, स्वतंत्रता के अधिकार पर, या धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार पर, या संवैधानिक संरक्षण के अधिकार पर। क्वेश्चन है कि निवारक निरोध अधिनियम किस अधिकार पर प्रतिबंध लगाता है? तो ये लगाता है किस पे? स्वतंत्रता के अधिकार पर लगाता है। किस पर? स्वतंत्रता के अधिकार पर लगाता है, यानी ऑप्शन नंबर जो बी हो ये सही उत्तर हो जाएगा। और स्वतंत्रता बात करें तो ये आर्टिकल उन्नीस से लेकर बाईस तक है संविधान में, आर्टिकल उन्नीस से लेकर बाईस तक है। आगे देखते हैं क्वेश्चन, भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों को किन्हीं परिस्थिति में भी स्थगित नहीं किया जा सकता है, या फिर राष्ट्रपति कभी भी सर्वोच्च न्यायालय की पूर्व अनुमति से स्थगित कर सकता है, या फिर सभी न्यायालय सभी ये सभी प्रकार की आपातकालीन परिस्थितियों में राष्ट्रपति द्वारा स्थगित किया जा सकता है, या फिर राष्ट्रीय संकट के समय राष्ट्रपति द्वारा स्थगित किया जा सकता है।
तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी कि राष्ट्रीय संकट के समय राष्ट्रपति द्वारा स्थगित किया जा सकता है हमारे मौलिक अधिकार को। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन, संविधान लागू होने के उपरांत किस मौलिक अधिकार पर सबसे अधिक मुकदमेबाजी हुई है? शोषण के विरुद्ध अधिकार पर, या संपत्ति के अधिकार पर, या फिर संवैधानिक संरक्षण के अधिकार पर, या फिर भाषण की स्वतंत्रता के अधिकार पर। तो सबसे अधिक मुकदमेबाजी हुई है मौलिक अधिकार पर, कौन से? संपत्ति के अधिकार पर हुई है, इसलिए इसको जो है संप ये मौलिक अधिकार से अब हटा दिया गया है, अब इसे जो है कानूनी अधिकार बना दिया गया है। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन कि भारत के संविधान के प्रस्तावना में कहा गया है, क्या कहा गया है कि हम भारत के लोग इस संविधान को निर्मित और स्वीकार कर भारत को सौंपते हैं। ऑप्शन बी है कि हम संविधान सभा के सदस्य इस संविधान को निर्मित और स्वीकार कर संपूर्ण देश को भेंट करते हैं, या फिर हम भारत के लोग संविधान सभा के माध्यम से इस संविधान को निर्मित और स्वीकार कर स्वयं को यह संविधान अर्पित करते हैं, या फिर हम भारत के नागरिक इस संविधान को निर्मित और स्वीकार कर स्वयं को अर्पित करते हैं। देखिए ऑप्शन चारों देख लीजिए बहुत अच्छे से। भारत के संविधान की प्रस्तावना में कहा गया है कि हम भारत के नागरिक इस संविधान को निर्मित और स्वीकार कर स्वयं को अर्पित करते हैं, यानी ऑप्शन नंबर डी है, ये सही उत्तर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। आगे क्वेश्चन है, भारत का संविधान भारत को राज्यों का समूह घोषित करता है, या राज्यों व केंद्र क्षेत्रों का संघ घोषित करता है, या फिर आंशिक रूप से एकात्मक तथा आंशिक रूप से संघीय घोषित करता है, या अर्ध संघ घोषित करता है। तो भारत का संविधान जो है वो जो है राज्यों का समूह घोषित करता है। किसका? राज्यों का समूह जो है वो घोषित करता है, यानी ऑप्शन नंबर जो ए हो जाएगा इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन, भारतीय संविधान के निम्न लक्षणों में से किस लक्षण को भारत सरकार अधिनियम 1935 ने अत्यधिक प्रभावित किया? ऑप्शन है आपातकालीन प्रावधान, या राज्यपाल की शक्तियाँ, या संघीय योजना, या संघीय न्यायपालिका की शक्तियाँ। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपातकालीन प्रावधान। आपातकालीन प्रावधान जो है भारत सरकार अधिनियम ने अत्यधिक प्रभावित किया था। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही उत्तर है। आगे क्वेश्चन है कि संविधान में संशोधन के का लक्षण किस देश के संविधान से ग्रहण किया गया है? जर्मनी से, फ्रांस से, या दक्षिण अफ्रीका से, या फिर रूस से।
तो हमारा संविधान में संशोधन का लक्षण जो है वो लाया गया है किस देश से? दक्षिण अफ्रीका से लाया गया है। कहाँ से? दक्षिण अफ्रीका से लाया गया है। ऑप्शन नंबर जो सी हो जाएगा इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे देखा जाए क्वेश्चन कि संविधान निर्माताओं ने आ, कौन सा लक्षण फ्रांस के संविधान से ग्रहण किया है? गणराज्य व्यवस्था या स्वतंत्रता की समानता या बंधुत्व संबंधी सभी आदर्श या उपयुक्त सभी। इसमें से कौन सा जो है वो फ्रांस के संविधान से लाया गया है? तो गणराज्य व्यवस्था और स्वतंत्रता समानता बंधुत्व संबंधित सभी आदर्श जो है ये फ्रांस के संविधान से लाया गया है, यानी ये तीनों जो है ये फ्रांस के संविधान से लाया गया है। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं। भारत के संविधान में राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत किस देश के संविधान से लिए गए हैं? ब्रिटेन से, अमेरिका से, कनाडा से या फिर आयरलैंड से? क्वेश्चन पूछ रहा है कि भारत के संविधान में राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत किस किस देश के संविधान से लिया गया है? ये तो ये लाया गया है आयरलैंड के संविधान से लाया गया है। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका सही उत्तर। आगे देखा है क्वेश्चन, संविधान निर्माताओं ने कौन सा लक्षण कनाडा के संविधान से ग्रहण किया है? प्रस्तावना को, द्विसदनीय व्यवस्था को, या राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत को, या फिर एक सशक्त केंद्र वाली संघीय व्यवस्था को। इसमें से किसको कनाडा के संविधान से लाया गया है? तो ये लाया गया है किसको? एक सशक्त केंद्र वाली संघीय व्यवस्था को जो है ये कनाडा के संविधान से लाया गया है। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे देखिए कुछ क्वेश्चन। संविधान निर्माताओं ने कौन सा लक्ष्य अमेरिका के संविधान से ग्रहण किया है? ऑप्शन है कानून का शासन, एकल नागरिकता, प्रस्तावना या संविधान में संशोधन। अब इसमें से कौन सा लक्षण जो है ये अमेरिका के संविधान से लाया गया है? तो बात करें अमेरिका के संविधान से लाया गया है तो किसे? प्रस्तावना को लाया गया है। किसे? प्रस्तावना को जो है वो अमेरिका के संविधान से लाया गया है। तो ऑप्शन नंबर जो सी हो जाएगा इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों आज का क्वेश्चन यहीं पर समाप्त होती है, फिर हम मिलते हैं अगले वीडियो में।